Hello friends, welcome to my channel cook with Zikki. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं khasta tikiyan, जो घर में आटे और सूजी से बनी हुई है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एंड टेस्टी। तो आइए बनाते हैं इस रेसिपी को, देख लेते हैं इसके Ingredients.
तो सबसे पहले यहाँ पे हम लेंगे दो कप मैदा। ये ये मैदा ऐड कर दिया। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप सूजी, बारीक वाली सूजी है ये। अब हम एक कप आटा डालेंगे, गेहूं का आटा। अब उसके बाद हम डालेंगे इसमें चीनी। तो चीनी का पाउडर हमने बना लिया है, इसको मिक्स करके अब इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो हम एक कप के हिसाब से डाल रहे हैं इसमें हमने। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, इस तरीके से। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे refined oil. आप चाहें तो घी से भी बना सकते हैं, refined oil से हम बनाएंगे बहुत ही अच्छी। चलिए बना लेते हैं जल्दी से झटपट। तो यहाँ पे लगभग हमने 50 ग्राम के हिसाब से 50 ग्राम हमने इसमें refined oil ऐड किया है। अब आटे को और तेल के साथ अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्ब्स ना रह जाए, जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इस तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे, जैसे आप देख पा रहे हैं अच्छे से, ताकि आटा अच्छे से एक दूसरे से मिक्स हो जाए। देखिए, ये देखिए, इस तरीके से जब हो जाए तब जान लीजिएगा आप बिल्कुल ये रेडी हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा तेल पानी से इसे मिक्स करेंगे, इसका Dough बना लेंगे अच्छा सा। ध्यान रखिएगा Dough इसका बहुत गीला नहीं रखना है, थोड़ा सा टाइट ही Dough रखिएगा, तो आपकी जो khasta tikiyan बनेंगी बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनेंगी। इस तरीके से हल्का हल्का पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे, हल्का हल्का पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे और अच्छा सा एक Dough बना लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग Dough बन के रेडी हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट है ये। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। तो इसके पेड़े हम 2 से 3 पेड़े कट कर लेते हैं, जिससे कि आप देख पा रहे हैं। लगभग पानी इसमें हमने आधा कप लगा है। अब उसी को हम दिखा रहे हैं आपसे और इसको कटिंग करेंगे। इससे 2 से 3 लोइयाँ इसमें बना लेंगे हम, जैसे कि आप वीडियो पे देख पा रहे हैं। और इस तरीके से फोल्ड करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। और इसमें हम हल्का सा मैदा डस्टिंग करेंगे और इस तरीके से बेल लेंगे। ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है, बहुत ही ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है इसकी। इसके बाद हम एक रिंग की हेल्प से इसे कटिंग कर लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अगर आपके पास ऐसा रिंग नहीं है तो आप ग्लास या किसी और चीज़ से इसे कट कर सकते हैं, बस इस तरीके से। और ये देखिए khasta tikiyan बिल्कुल रेडी हैं फ्राई करने के लिए। इसी तरीके से हम सारी टिकियों को कटिंग कर लेंगे और जो हमारे पास बचा हुआ बैटर है उसे भी हम इसी तरीके से बेल के कटिंग कर लेंगे। सारी टिक्कियों को हम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे, जैसे आप देख पा रहे हैं वीडियो में, इस तरीके से।
यहाँ पे सारी tikiyan कट चुकी हैं। देखिए इसकी इतनी मोटाई रखना है, ज़्यादा मोटा हम नहीं रखेंगे वरना ये अंदर से थोड़ी सी नरम रह जाएंगी। हमें क्रिस्पी और खस्ता चाहिए। तो यहाँ पे सारी tikiyaओं को हम कर लेंगे फ्राई। तो हमने यहाँ पे तेल पहले से गरम कर लिया था। अब एक एक पीस हम इसमें डल डालेंगे और हल्की मीडियम फ्लेम रखेंगे इसकी। इसकी फ्लेम बहुत हाई नहीं रखना है हमें और धीरे धीरे हम इसे फ्राई करते रहेंगे। जैसे आप देख पा रहे हैं। अब इसे हम हल्का सा पलट लेंगे। एक तरफ से ये हल्की सी हो गई हैं, इन्हें हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है। अलट पलट करके बराबर इसे चलाते रहना है ताकि ये कहीं पे हल्की ना हो जाए, कहीं पे डार्क ना हो जाए। इस तरीके से आप आपको इसे करना है, जैसे आप देख पा रहे हैं वीडियो में। बस देखिए लगभग ये हल्की सी गोल्डन हो गई है। अब इन्हें मैं इसी स्टेज पे हम बाहर निकाल लेते हैं और ठंडी होने के लिए छोड़ देते हैं। और भी जो हमारी बची हुई tikiyan हैं सब इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगी। अभी
यहाँ पे लगभग khasta tikiyan पूरी फ्राई हो चुकी हैं और ठंडी हो गई हैं। अब इन्हें हम आपको थोड़ी सी तोड़ के दिखाते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी और कितनी खस्ता बनकर रेडी हो गई हैं। तो इसी तरीके से आप भी बना सकते हैं जैसे कि मैंने बनाया है। इन्हें स्टोर भी आप कर सकते हैं, ये ख़राब होने वाली बिल्कुल नहीं है। तो आप इसे बनाइए, एंजॉय कीजिए और हमें अपने अनुभव शेयर कीजिए। अगर ये मेरा वीडियो ज़रा सा भी आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलेंगे एक ऐसे ही नई रेसिपी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।